Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं integer data type in Solidity. तो आइए शुरू करते हैं। तो बात करते हैं इंटीजर्स की, तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको ज़रूर से ध्यान में रखने होंगे, या फिर आप इसको नोट भी कर सकते हैं या फिर इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है? पहली चीज़ कि यहाँ पे इंटीजर्स जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे दो तरह के होते हैं जब हम बात करते हैं solidity में, और उन दोनों को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, इंट और Uint से। इंट का मतलब हो गया इंटीजर और Uint का मतलब हो गया अनसाइंड इंटीजर। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इंटीजर में आप नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यू दोनों कंसिडर करते हो, जबकि आप जब अनसाइंड इंटीजर की बात करते हो तो उसके नाम ही आ रहा है अनसाइंड, मतलब इसमें कोई भी नेगेटिव वैल्यू नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ इसमें पॉजिटिव वैल्यू होती है, तो इसीलिए इसे अनसाइंड इंटीजर भी कहा जाता है। दूसरा point, signed and unsigned integers can be of various sizes. इसका मतलब क्या है कि साइंड और अनसाइंड जो इंटीजर्स होते हैं उनका साइजेस बहुत हो सकते हैं। जैसे हमारे इंट की बात करें तो इसका साइज 8 बिट से लेकर 256 बिट तक होता है। ठीक उसी तरह से हमारे Uint का भी जो साइज होता है वो 8 से 256 बिट तक होता है। तो इसीलिए हम इसको इस तरह से रिप्रेजेंट भी करते हैं, int 8 to int 256, और Uint को भी हम लोग int U I N I N T eight to U I N T two fifty six से रिप्रेजेंट करते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ध्यान रखने वाली ये है कि इंट जो है वो एलियस होता है इंट 256। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब आप अपने solidity में प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में इंट लिखते हो तो वो इनडायरेक्टली उसका मतलब ये होता है कि आप लिख रहे हो इंट 256 बिट्स, मतलब आप 256 बिट वाले इंट का यूज कर रहे हो। अच्छा, अगर आपको ये नहीं समझ आ रहा कि मैं 256 बिट का क्या मतलब है, अगर आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से नहीं हो तो घबराइए नहीं, नेक्स्ट स्लाइड में आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि मैं क्या कह रहा हूँ। वहाँ पे मैं आपको समझा दूंगा कि 256 बिट्स क्या है, 8 बिट्स क्या है, इसका क्या सिग्निफिकेंस है। उसी तरह से Uint भी जो होता है आपका एलियस होता है Uint 256। अगर आप कहीं पे भी Uint लिख रहे हो तो उसका सिंपली मतलब है Uint 256। अगर आप uint 8 लिखना चाह रहे हो तो आपको Uint 8 लिखना होगा। अगर आप Uint 256 लिखना चाह रहे हो तो आप Uint 256 लिखो या फिर Uint भी लिखो, तो दोनों चीज़ यही है, इसी को एलियस कहा जाता है। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं आपको कि इंट 8 से इंट 256 जब हम कह रहे हैं तो यहाँ पे ये सिर्फ 8 और 256 नहीं होता, ये 8 8 के इंटरवल पे होते हैं। मतलब कि इंट 8 है, फिर 8 इंट 16 होता है, फिर इंट 24 होता है। इस तरह से क्या होता है, ये साइज इंक्रीज होता है इसका, और ये कहाँ तक जाता है, 256 का। इसी तरह से इसमें भी होता है स्टेप वाइज, और स्टेप का डिफरेंस होता है मतलब आपका 8 बिट्स, तो U I N T 8, U I N T 16, U I N T 24, इस तरह से क्या होता है, कंटिन्यू करता है। And by default as an int is initialize to 0, मतलब कि इसमें बाय डिफॉल्ट अगर आप वैल्यू की बात करेंगे तो इन दोनों में ही बाय डिफॉल्ट अगर आपने कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया लाइक से U I N T age, तो उसमें भी वैल्यू बाय डिफॉल्ट 0 होगी, I N T as तब भी उसमें बाय डिफॉल्ट वैल्यू 0 होगी, क्योंकि हमारे solidity में नल या नल का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है, इसीलिए जो भी इंटीजर टाइप है उसकी बाय डिफॉल्ट वैल्यू उसमें आ जाती है। तो जैसे हम बात करें इंट की तो उसमें बाय डिफॉल्ट वैल्यू है 0, Uint की उसकी बाय डिफॉल्ट वैल्यू है उसमें भी होती है 0।
Overflow detected at compile time. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आपको नेक्स्ट स्लाइड से समझ में आएगा, जहां पे मैं समझाऊंगा कि क्या रेंजेस होती हैं हमारे इंट और UINT में। रेंज, तो रेंज में आइए देखते हैं। जैसे हम बात करते हैं जब इंट 8 की, तो इसकी रेंज, जो रेंज होती है वो होती है minus one twenty eight to one twenty seven. अच्छा, ये कैसे आया? हम्म, इसका एक फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से नहीं है, अगर आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से तो I know आपको ये समझ में आ गया होगा ये कैसे आया, बट अगर आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से नहीं है तो कोई वरी की बात नहीं है, मैं आपको नेक्स्ट स्टेप में ही आपको समझा दूंगा कि ये वैल्यूज कैसे आई है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप इस डेटा टाइप में अगर आप लिखते हो int eight a equal to let's say 125 या 126, ये सब तो वैलिड है, मगर अगर आप लिखते हो int eight a equal to one twenty eight तो वो वैलिड नहीं है, क्योंकि इसकी वो रेंज में नहीं आ रहा। अब इसको हम लोग प्रैक्टिकली करके भी देखेंगे अपनी रिमिक्स आईडी पे। मतलब ये इसमें जो आप वैल्यूज रख सकते हो जब आप किसी पर्टिकुलर वेरिएबल को इंट 8 से डिक्लेयर करते हो तो वो सिर्फ वो सिर्फ माइनस वन ट्वेंटी एट से वन ट्वेंटी सेवन तक की हो सकती है। मगर जब आप बात करते हो UINT की तो वहां पे सिर्फ और सिर्फ 0 से 255 की होती है। इसी तरह से हमारे इंट 16 में ये इतनी बड़ी वैल्यू आप रख सकते हो और हमारे UINT में उससे भी बड़ी वैल्यू आप रख सकते हो, मगर सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव में। अब ये वैल्यूज कैसे आती हैं? तो इसका सिंपल एक फॉर्मूला है कि minus two power n minus one to two power minus n minus one minus one. अब यहाँ पे एन क्या है? एन हमारा वो 8 बिट या 16 बिट। अगर आप यहाँ पे 8 रखोगे एन की जगह तो आप देखोगे minus two power seven to minus two power seven minus one, तो ये माइनस वन माइनस टू, मतलब कि ये जो माइनस वन आप देख रहे हैं तो इसको कंफ्यूज मत होइएगा, ये एन माइनस वन में माइनस नहीं हो रहा है, पहले पावर हम लोग करेंगे मतलब कि टू पावर सेवन और टू पावर सेवन में माइनस वन करेंगे, तो टू पावर सेवन की वैल्यू जो होती है वो वन ट्वेंटी एट होती है, तो इसीलिए ये माइनस वन ट्वेंटी एट आया। और प्लस वन ट्वेंटी सेवन क्यों है? क्योंकि ये इसकी जो रेंज है वो माइनस से लेके plus two power n minus one minus one पे होती है। ठीक उसी तरह से हमारे UNT के लिए फॉर्मूला क्या होता है, जो हम अनसाइंड इंटीजर की बात करते हैं तो वो होता है zero to two power n minus one. तो यहाँ पे एन क्या है हमारा, यहाँ पे ये बिट्स हैं, 8 लिख लीजिए, 16 लिख लीजिए। जब आप यहाँ पे ये वैल्यू पुट करेंगे तो आपको ये रेंज मिल जाएगी, मतलब आप इसी से इसी पर्टिकुलर रेंज तक की वैल्यू लिख सकते हो, इससे ज़्यादा या कम लिखोगे तो वो एरर देगा। और ये चीज़ अभी हम लोग आइए अपनी रिमिक्स आईडी पे चल के देखते हैं। ओके, तो आइए अब हम लोग चेक करते हैं कि जो चीज़ मैं बता रहा था रेंज को लेके उसका क्या मतलब है। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा इंट, मैंने यहाँ पे लिखा इंट और लेट्स से मैं यहाँ पे 8 लिखना चाहता हूँ, राइट। मैं यहाँ पे वेरिएबल की वैल्यू ले, मैं वेरिएबल मतलब वेरिएबल ले लेता हूँ काउंट, और इसके अंदर लेट्स से मैं लिखना चाहता हूँ 127, ठीक है, 127, या फिर लेट्स से मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ, ठीक है, 127 पहले लिखता है, ठीक है, मैंने 127 लिखा। तो क्या ये वैलिड है? तो ये बिल्कुल वैलिड है क्योंकि ये हमारी रेंज में आ रहा है। आपने देखा भी था minus one twenty eight to plus one twenty seven की रेंज थी हमारे इंट 8 की, राइट। एक बार मैं दिखा भी देता हूँ, ये देखिए minus one twenty eight to plus one twenty seven. तो मैं वहां पे अगर 127 अपनी काउंट में डाल रहा हूँ तो वो एकदम वैलिड है, राइट।
तो अगर मैं इसको कंपाइल करूंगा तो आप देखेंगे इसमें कोई भी एरर नहीं आएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखती कंपाइल करता हूँ और आप देखेंगे यहाँ पे कोई एरर नहीं आया, ठीक है। बट लेट्स से अगर मैं यहाँ पे वैल्यू लिख देता हूँ 8, तो क्या ये वैलिड है? तो ये वैलिड नहीं है, क्योंकि अब ये क्या होगा, ये इसकी रेंज से बाहर जा रहा है। इसकी रेंज क्या थी 127 और मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया 120 है। तो अगर मैं इसे यहाँ पे कंपाइल करूंगा तो आप देखेंगे ये दे रहा है हमें error that int const 128 is not implicitly convertible to expected type int 8। तो यहाँ पे इसको थोड़ा बड़े वैल्यू में देखते हैं तो literal is too large to fit. यहाँ पे ये देखिए literal is too large to fit, मतलब कि 128 आप इसमें पुट नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत बड़ी वैल्यू है और काउंट इसे होल्ड नहीं कर सकता है। अभी मैं इसकी अगर यहाँ पे वैल्यू बढ़ा देता हूँ, लेट्स से मैं यहाँ पे 16 बिट्स का यूज करता हूँ और अब मैं इसे कंपाइल करता हूँ तो आप देखेंगे कोई भी एरर नहीं आ रहा है। ठीक उसी तरह से अगर मैं UNT की बात करूँ और UNT में अगर हम लोग लेट्स से 8 बिट्स लेते हैं तो वहाँ पे 0 से 255 तक की रेंज थी, राइट। अगर मैं यहाँ पे 256 ले लेता हूँ तो आप देखेंगे ये हमें क्या देगा, एरर देगा। तो ये देखिए हमारे पास फिर से एरर आ गया है। तो ठीक उसी तरह से इसकी, क्योंकि हमने देखी थी रेंज क्या थी 0 से 256 थी, अगर मैं यहाँ पे माइनस वन लेता हूँ क्योंकि मैंने बोला ये सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव नंबर देता है, राइट। तो अगर आपको मेरी बात यकीन ना हो तो एक बार चेक भी कर लेते हैं और इसको फिर से करते हैं कंपाइल और आप देखेंगे फिर से एरर आ रहा है। और फिर से एरर क्या आ रहा है इस बार कि साइन, यहाँ पे देखिए can not implicitly convert sign literal to unsigned type, क्योंकि अब ये एक साइंड वैल्यू है और आप इसे अनसाइंड टाइप में नहीं कन्वर्ट कर सकते, इसलिए ये एरर आ रहा है। और इसी साइंड अनसाइंड की वजह से आप मैं बताऊं, इसी वजह से ओवरफ्लो और अंडरफ्लो की वजह से ईथर में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आई थी जब E R C twenty two twenty tokens की हम बात कर रहे हैं। और वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, वहाँ पे हम लोग ओवरफ्लो और अंडरफ्लो का कॉन्सेप्ट समझेंगे, जिसमें देखा गया कि कितनी बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है अगर हम लोग इस ओवरफ्लो या अंडरफ्लो को कंट्रोल में नहीं करते, क्योंकि ईथरियम जो था हमारा जो ईथेरा होता है बेसिकली वो कितनी जगह पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में यूज हो रहा है, राइट। अगर वहां पे कुछ ओवरफ्लो या अंडरफ्लो जैसी प्रॉब्लम आ जाती है तो बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है और वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो क्या क्या ऑपरेटर्स हम लोग यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं अपने इंटीजर्स में, तो ये सारे बेसिक ऑपरेटर हैं जो आप परफॉर्म कर सकते हो अपने इंटीजर में कंपैरिजन में। तो ये सारी चीज़ें मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ बिकॉज आई नो कि आपने कोई ना कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखी हुई है तो आपको आइडिया होगा इन सारे ऑपरेटर्स का, तो मैं इसलिए इस पर ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा। बट हाँ, अगर आपको लगता है कि इस पर डिस्कशन होना चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट करिएगा, मैं डेफिनेटली इस पर डिस्कशन भी कर लूँगा। बट क्योंकि मुझे लग रहा है कि ज़्यादातर लोग जो होंगे उन्होंने कोई ना कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की है तो इस पर ज़्यादा डिस्कशन की जरूरत नहीं है। आप सिंपली इंटीजर वैल्यू पर ये सारे arithmetic operation, bit operation, comparison operation perform कर सकते हो। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को, क्योंकि मैं डेली नए वीडियोस अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल पर आप नए नए कोर्सेज बहुत जल्दी देखने वाले हैं। तब तक के लिए बाय बाय।